दोस्तों, मैं cook with kamini. आज हम इतना क्रिस्पी नाश्ता लाए हैं, सिर्फ हम आलू से बनाएँगे, वो भी पाँच मिनट में हमारे बनके तैयार हो जाएगा। ये देखिए, इस तरह से नाश्ता बनाओगे जैसे फ्रेंच फ्राई और आप पकौड़ी, ये सब भूल जाओगे, समोसे पकौड़ी सब भूल जाओगे जब आप इस तरह से एक बार नाश्ता ज़रूर बनाएगा। आप खुद जानोगे इतना क्रिस्पी बनता है और फटाफट बनके तैयार हो जाता है। और देखिए, शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले तो हमने देखिए छोटे आलू हैं थोड़े, तो मैं इन्हें क्या करती हूँ, मैंने बॉयल कर लिया है, ठंडे होके मैं इन्हें मैश करती हूँ। अच्छे से हम इन्हें मैश कर लेंगे, जिसके हमारी जो गुठली टाइप की रह जाती है ना, लम्स वो ना रहें। तो हमने इसमें कुछ वेजिटेबल्स, इसमें हम जो भी जो भी आपको पसंद हो वो आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। जैसे दो हरी मिर्च डाल दी है, प्याज डाल दिया है, वो भी बारीक कटा हुआ, शिमला मिर्च ले लिया, उसको भी मैंने बारीक करके कट कर लिया है। और देखिए इसमें थोड़े से डाल दिए चिली फ्लेक्स और थोड़ी काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे हम, छोटा चम्मच डाला है। थोड़ा सा हम डाल देंगे गरम मसाला और हम डाल देंगे नमक। नमक आप स्वाद अनुसार डाल सकते हो। अब देखिए धनिया की पत्ती डाल देंगे। आप देखिए इसमें हम थोड़ा अदरक लहसुन हो तो आप इसमें हल्का सा घिस के आप डाल सकते हो। मैंने अदरक को नहीं, वो सॉरी, मैंने लहसुन को नहीं डाला है, मैंने अदरक को थोड़ा सा घिस के डाल दिया है। इससे क्या होता है, फ्लेवर एकदम अच्छा आ जाता है। अगर आप लहसुन हो, लहसुन को भी डाल सकते हो। तो अब इसमें पिंच भर मैंने इसमें हींग डाल दी है। जो आपको आलू की स्टफिंग आपको पसंद हो इस तरह से आप बना सकते हो। जो भी वेजिटेबल गाजर हो वो भी आप डाल सकते हो। देखिए अभी हम अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे। अब इसे कोट करने के लिए हम लेते हैं आलू। आलू को मैंने पहले ही छोटे-छोटे पीस करके कट कर लिया है। मैं आपको कट करके आपको फिर दिखा देती हूँ। बहुत छोटे-छोटे से आपको चॉप करके आप चॉपर पे इस तरह से बहुत बारीक करके आप काट सकते हो। देखिए इस तरह से आप जैसे चिप्स टाइप के कर लो, फिर उसके बाद आप बहुत बारीक करके चॉपर पे कट कर सकते हो। देखिए इस तरह से मैं आपको दिखा दे रही हूँ। इस तरह से मैंने पहले ही कट करके रख लिए थे कि टाइम ज़्यादा लगेगा, तो इसलिए मैंने पहले कट कर दिए थे और मैं आपको दिखा दे रही हूँ। देखिए इस तरह से हमने कर लिया है और इसे मैंने दो तीन बार धुल के रख लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं दो चम्मच चावल का आटा। आपके पास चावल का आटा ना कॉर्नफ्लोर हो वो आप डाल सकते हो, अरारोट हो। अब इसमें देखिए थोड़ा सा नमक डाल दिया है और थोड़ा धनिया की पत्ती डाल देंगे और इसमें हल्की सी मैं चिली फ्लेक्स डाल देंगे। अगर चिली फ्लेक्स नहीं डालो तो आप सिर्फ नमक डाल के आप चावल के आटे को आलू में इस तरह से हमने मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हो। देखिए हमने दो चम्मच ही डाला है। अब इसे देखिए हम अलग हटा के रखते हैं एक तरफ। अब देखिए जो आलू की स्टफिंग अभी तैयार की थी तो हम इसके गोल गोल टाइप के बॉल टाइप की बना लेंगे। आकार आप मीडियम ही रखें, ज़्यादा बड़ा छोटा ना हो, बस मीडियम साइज़ का हम इसे देखिए बना लेंगे इस तरह से। अब इसी तरीके से हम सारे बना के पहले तैयार कर लेते हैं।
देखिए, बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है, बस हमारे आलू बॉयल हो तो हमारे ये नाश्ता बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। और आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, मुझे तो बहुत अच्छा लगा था जब मैंने ये बनाया था और मेरे बच्चों को भी केचप के साथ में बहुत अच्छा लगा था। आप देखिए, इसी तरीके से हमने सारे बना के तैयार कर लिए हैं। जो आलू की मैंने छोटे छोटे कच्चे आलू काटे थे ना, कच्चे आलू को इस तरह से हमने कोट कर लिया है इसमें। देखिए, इस तरीके से आराम से ये हो जाता है तो हम इनको इस तरह के सब में हम मिक्स कर लेते हैं। क्योंकि कच्चे आलू है ना तो जब हमारे जब फ्राई होंगे ना तो एकदम क्रिस्पी बन जाएँगे और चावल का आटा भी हमने इसमें मिक्स किया है तो इससे और ही क्रिस्पी बनेंगे। तो सिर्फ हम आलू से ही बना रहे हैं ये नाश्ता और देखिए फटाफट बनके हमारा तैयार हो जाता है ये। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। देखिए, अब हमारे बनके सारे तैयार हो गए, मैं आपको दिखा सकती हूँ इस तरह से ऊपर हमारे कच्चे आलू का है, हमने कच्चे आलू ऊपर लगाए हैं और नीचे हमारे आलू बॉयल करे हुए हैं। अब हमारी कढ़ाई बिल्कुल गर्म हो गई है, गर्म कढ़ाई में हम इन्हें एक एक करके डाल देते हैं। जितना स्पेस हो आप उसमें डाल दें। देखिए, हमने चार इसमें डाल दिए हैं। अब एक दो मिनट के बाद हम रुकने के बाद में हमने हल्के से इन्हें हम पलट लेंगे। देखिए, और देखिए आराम से हमारे पलट भी गए हैं और क्रिस्पी भी बहुत होंगे ये। और मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कर देना, नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। और कैसे बने हैं, सिर्फ हम आलू से बना रहे हैं तो कैसे बने हैं ये ज़रूर कमेंट करके बताना। और अपने यहाँ ज़रूर ट्राई करना है, जब ये आप एक बार ज़रूर ट्राई करोगे तो आपको खुद लगेगा इतना अच्छा नाश्ता ये बना हुआ है सिर्फ आलू से। देखिए, अब हमारे ये अच्छे से हमने धीरे धीरे आँच में हमने इसे क्रिस्पी होने तक हमने इसे पका लिए हैं, फ्राई कर लिए हैं। तो अब देखिए हम इन्हें निकाल लेते हैं। देख सकते हो, मैं आपको बिल्कुल पास से कैमरे में दिखा रही हूँ। देखिए, अब हम बाकी जो बचे हैं वो हम अब अलग डाल देते हैं कढ़ाई में। देखिए, अब जो बाकी के हमारे बच गए हैं वो भी हम इन्हें धीमी धीमी आंच में हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसी तरीके से हम अपने घर पे फटाफट बना के तैयार कर सकते हैं। और शाम के टाइम पे जो अभी चाय के साथ में हम इसे बना के साथ खा लोगे तो बहुत अच्छे लगते हैं। सही में इसके साथ में, इसके सामने मुझे फ्रेंच फ्राई भी फेल लगे थे जब मैंने ये खा बनाए के खाए थे, वो बहुत अच्छे लगे थे ये। तो मेरे बच्चों को बहुत पसंद आए थे। जब मेरे बच्चों ने दोबारा कहा मम्मा फिर दोबारा बना दो, बहुत अच्छे लगे थे ये। तो इस तरह से आप तैयार, ये देखिए।
तो हमारे सिर्फ़ आलू से पाँच मिनट में बनके तैयार हो गए हैं। बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता। इसके आगे आप पकौड़ी, फ्रेंच फ्राई सब भूल जाएँगे जब आप एक बार इसे बना के खाओगे। तो आप चटनी के साथ खाइए, चाहे आप केचप के साथ खाइए। और देखिए, आप खुद देख सकते हो। ये देखिए, आपको पास से मैं दिखा रही हूँ। और लाइक ज़रूर कर देना मेरी वीडियो को, सपोर्ट प्लीज़ सपोर्ट करना। देखिए।